अमेरिकी कंपनी एपल इंक ने अपने छह सौ से ज्यादा कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया है। कंपनी ने कार को स्मार्टवॉच डिस्प्ले प्रोजेक्ट बंद करने के बाद इन पर काम कर रहे एम्प्लॉइज की छंटनी की है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक एपल ने कैलिफोर्निया एम्प्लॉयमेंट डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को दिए अलग-अलग आठ फाइलिंग में यह जानकारी दी है। रिपोर्ट में बताया गया है कि next generation screen development programme में सीक्रेट प्लेस पर काम कर रहे सतासी लोग और कंपनी के कार प्रोजेक्ट का हिस्सा रहे लोगों को कंपनी ने फायर किया है। कैलिफोर्निया में नियमों के मुताबिक कर्मचारियों को प्रभावित करने वाले हर फैसले की जानकारी एम्प्लॉइज डिपार्टमेंट को देनी होती है। कैलिफोर्निया के सांता क्लारा में एपल के मेन कार रिलेटेड ऑफिस में तीन सौ इकहत्तर कर्मचारियों के अलावा कई अन्य सैटेलाइट ऑफिसेज में लोगों की छंटनी हुई। वहीं कई लोगों को कंपनी के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और पर्सनल रोबोटिक्स डिपार्टमेंट्स में ट्रांसफर कर दिया गया है। इन प्रोजेक्ट्स के बंद होने के चलते करीब दो हज़ार कर्मचारी प्रभावित हुए हैं। हाल ही में एपल ने अपने दस साल पुराने कार प्रोजेक्ट को बंद कर दिया है। कंपनी पिछले एक दशक में इस प्रोजेक्ट पर अरबों डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन इतने समय में कोई फिजिकल प्रोटोटाइप भी तैयार नहीं कर पाई थी।